Hello everybody, welcome to my channel. This is Professor Evneet. So today I am going to teach you doctrine of ultra vires, जो कि company law का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसके ऊपर अक्सर लॉन्ग क्वेश्चन आता है। इन केस अगर लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आएगा तो शॉर्ट नोट तो आएगा ही आएगा, तो इसको, इस टॉपिक को आपको स्किप करके नहीं जाना है। ओके, सो जो लोग आज पहली बार मेरे चैनल पे आए हैं मैं उनको बता दूं कि मैंने इससे पहले Business Law, Statistics और Company law की बहुत सी वीडियोस बनाई हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखी है तो मैं उसका लिंक ऊपर आई बटन, नीचे पिन कमेंट्स और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप लोग चेक कर लीजिएगा। So without wasting any time let's get started. सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि अल्ट्रा वायर्स होता क्या है। अल्ट्रा का मतलब होता है बियॉन्ड, वायर्स होता है पावर, ठीक है, कंपनी की पावर के बाहर। अब देखो, कंपनी का एक डॉक्यूमेंट होता है, बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है, जिसको हम बोलते हैं memorandum of association. Memorandum of association में ना कंपनी बहुत सारे क्लॉजेस गिवन होते हैं। उसमें एक क्लॉज होता है ऑब्जेक्ट क्लॉज, जिसमें ये मेंशन किया गया होता है कि कंपनी क्या-क्या काम कर सकती है, मतलब कंपनी किस मकसद से बनी है, उसका क्या मकसद है कि वो क्या काम करेगी। अगर कंपनी कुछ ऐसा काम करती है जो कि उसके ऑब्जेक्ट क्लॉज में लिखा नहीं है, ठीक है, तो उस काम को या उस एक्ट को हम अल्ट्रा वायर्स कहेंगे, ठीक है। मींस कंपनी को वही काम करना होता है जो उसके मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के ऑब्जेक्ट क्लॉज में लिखा है। अगर कंपनी उससे बाहर जाके कोई काम करती है तो उसे हम अल्ट्रा वायर्स कहेंगे। ओके, और ये जो अल्ट्रा वायर्स एक्ट होते हैं ये हमेशा से ही वॉइड होते हैं, मींस ये कॉन्ट्रैक्ट कभी होते ही नहीं है, शुरू से ही वॉइड होते हैं। इसको कोर्ट अपनी नजर में कोई कॉन्ट्रैक्ट मानता ही नहीं है, ठीक है। तो जो कंपनी होती है, अगर कंपनी कोई अल्ट्रा वायर्स एक्ट करती है तो उस केस में ना तो कंपनी के ऊपर कोई केस हो सकता है और ना ही कंपनी किसी और के ऊपर केस कर सकती है। और इस अल्ट्रा वायर्स एक्ट को अगर शेयर होल्डर चाहे भी तो मिलके भी इसे रेटिफाई नहीं कर सकते। रेटिफाई का मतलब होता है करेक्ट। सपोज अगर शेयर होल्डर्स को लगा, जैसे कोई काम कंपनी ने कर दिया, ठीक है, जो कि उसके मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में मेंशन नहीं था, ठीक है, तो बाद में, अ, शेयर होल्डर्स को लगा चलो हम ऐसा करते हैं, इस एक्ट को रेटिफाई कर देते हैं, करेक्ट कर देते हैं और इसे मेमोरेंडम में इंक्लूड कर देते हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता। आप उस एक्ट को जो कि अल्ट्रा वायर्स एक्ट है उसे आप रेटिफाई नहीं कर सकते, उसे करेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को ऑल्टर करना, चेंज करना इतना आसान नहीं होता है। ओके, तो इसमें एक केस है Ashbury railway carriage and iron company limited versus Riche का। ये जो केस है ये इतना इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको अल्ट्रा वायर्स का क्वेश्चन आता है तो ये केस तो आपने लिख के ही आना है, इसको तो आप अच्छे से याद कर लीजिए, इतना इंपॉर्टेंट केस है। इसमें क्या हुआ था कि एक कंपनी थी जो कि इन मकसद से, अ, ऑब्जेक्ट, अ, जो थे इस ऑब्जेक्ट से बनी थी कि कंपनी क्या-क्या काम कर सकती थी। ये चीजें जो थी उसकी ऑब्जेक्ट क्लॉज में मेंशन थी कि कंपनी बना सकती थी, बेच सकती थी, लेंड कर सकती थी रेलवे कैरेज और वैगन्स को, कंपनी मैकेनिकल इंजीनियर्स का काम कर सकती थी और जनरल कॉन्ट्रैक्टर्स का काम कर सकती थी। कंपनी परचेज कर सकती थी, लीज पे दे सकती थी mines, minerals, land and buildings को, ठीक है। तो ये कंपनी के ऑब्जेक्ट्स थे जो कि उसके ऑब्जेक्ट क्लॉज ऑफ मेमोरेंडम में मेंशन थे। अब कंपनी ने क्या करा, कंपनी ने रिश नाम के एक पर्सन के साथ कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करी फॉर फाइनेंसिंग, फाइनेंस करने के लिए किस चीज को, construction of railway line in Belgium, मतलब रेलवे लाइन को कंस्ट्रक्ट करने के लिए बेल्जियम में, उसको फाइनेंस करने के लिए उन्होंने रिश के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट करा, ठीक है। लेटर ऑन डायरेक्टर्स ने ये कह के कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दिया, रेप्यूडेट का मतलब होता है कैंसिल कर दिया, कि ये तो जो एक्ट है वो ultra vires memorandum of company है, मींस कंपनी के मेमोरेंडम के का अल्ट्रा वायर्स है, मींस कंपनी के मेमोरेंडम की स्कोप के बाहर है, ठीक है। तो डायरेक्टर्स ने उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करने की कोशिश करी, तो रिश ने जो क्या करा, उसने स्यूट फाइल कर दिया, उसने कोर्ट में स्यूट फाइल कर दिया और उसने डैमेजेस मांगे कंपनी से। उसने कहा कि ये तो जनरल कॉन्ट्रैक्टर्स के अंडर आता है ये काम, तो ये अल्ट्रा वायर्स कैसे हो सकता है, ठीक है। तो उसने डैमेजेस मांगे इस चीज के लिए, ठीक है। उसने बोला कि कंपनी के पास पूरी पावर है कि वो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म कर सकती है। अब बाद में क्या हुआ, मेजॉरिटी ऑफ शेयर होल्डर्स ने बोला कि हम ऐसा करते हैं, इस काम को कर देते हैं, इस कॉन्ट्रैक्ट को पूरा कर देते हैं और हम ऐसे करते हैं इस कॉन्ट्रैक्ट को रेटिफाई कर देंगे, मीन्स उसे इंक्लूड कर देंगे मेमोरेंडम में। डायरेक्टर्स अभी भी अपनी बात पे अड़े थे कि ये तो जो एक्ट है वो अल्ट्रा वायर्स है और हम अल्ट्रा वायर्स एक्ट होने के नाते उसको मेमोरेंडम को रेटिफाई नहीं कर सकते, मींस अल्ट्रा वायर्स एक्ट को आप रेटिफाई नहीं कर सकते, करेक्ट नहीं कर सकते, चाहे शेयर होल्डर्स सारे मिलके चाहे भी, तब भी उसे करेक्ट नहीं किया जा सकता। अब ये क्वेश्चन रेज हुआ कि क्या ये जनरल कॉन्ट्रैक्टर्स के अंडर आता है कि नहीं आता है। तो ये जो, जो केस है वो कोर्ट में गया, हाउस ऑफ लॉर्ड्स में गया। हाउस ऑफ लॉर्ड्स ने ये डिसाइड किया कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट था वो जनरल कॉन्ट्रैक्टर्स की डेफिनेशन में नहीं आता था, ठीक है। तो ये जो एक्ट था वो अल्ट्रा वायर्स एक्ट था, ठीक है। चाहे शेयर होल्डर्स सारे चाहें भी तब भी इस एक्ट को वो करेक्ट या रेटिफाई नहीं कर सकते। तो ये एक्ट जो था वो वॉइड था। वॉइड का मतलब होता है कि वो एक्ट कभी था ही नहीं, वो कॉन्ट्रैक्ट कभी हुआ ही नहीं, ठीक है। तो ये डिसाइड किया गया। Okay, next is purpose of doctrine of ultra vires. अब अल्ट्रा वायर्स क्यों, ये डॉक्ट्राइन क्यों इस प्रिंसिपल को इंक्लूड किया गया है, इसका मकसद क्या है, ठीक है। सबसे पहला है कि ये शेयर होल्डर्स और क्रेडिटर्स के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करता है। कैसे प्रोटेक्ट करता है, देखो शेयर होल्डर्स अपने पैसे लगाते हैं कंपनी में, ओके, शेयर्स खरीदते हैं और कंपनी को पैसे देते हैं। क्रेडिटर्स जो होते हैं वो लोन देते हैं कंपनी को, ठीक है, उन्होंने कंपनी को पैसा दिया होता है। तो शेयर होल्डर्स और क्रेडिटर्स को पता होना चाहिए कि जो पैसा वो कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं वो पैसा अक्सर आखिरकार लग कहाँ रहा है, ठीक है। तो शेयर होल्डर्स को पता होना चाहिए कि जो ऑब्जेक्ट्स मेंशन है मेमोरेंडम में वो पैसा उसी में ही कंपनी इन्वेस्ट कर रही है। तो इस तरह से उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट किया जाता है। कहीं मतलब ये है कि कंपनी उस पैसे को किसी और पर्पस के लिए यूज नहीं कर सकती, कंपनी को उसी मकसद में लगाना पड़ेगा जो मेमोरेंडम में उन्होंने मेंशन कर रखा है। ओके, और सेकंड पॉइंट है कि ये डायरेक्टर्स को भी एक बाउंड्री प्रोवाइड करता है अल्ट्रा वायर्स, कि डायरेक्टर्स को पता होता है कि हमें इन इन काम, यही ये वाले काम करने हैं जो ऑब्जेक्ट क्लॉज में मेंशन है मेमोरेंडम में, हम इसके बाहर जाके काम नहीं कर सकते, जो ऑब्जेक्ट्स मेंशन है हमें उसी में ही पैसा लगाना है। तो एक तरह से डायरेक्टर्स को भी एक बाउंड्री दे देता है कि आपको इसी बाउंड्री के अंदर काम करना है, इसके बाहर अगर आप काम करोगे तो वो एक्ट जो है वो अल्ट्रा वायर्स हो जाएगा। Okay, next is types of ultra vires act. अब अल्ट्रा वायर्स एक्ट बहुत तरह के होते हैं। ऐसे एक्ट, ठीक है, जो कंपनी एक्ट के लिए अल्ट्रा वायर्स होते हैं, ठीक है, ये हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले एक्ट होते हैं जो अल्ट्रा वायर्स होते हैं कंपनी एक्ट, मतलब कोई ऐसा एक्ट, ऐसे एक्ट जो कि कंपनी एक्ट के ही अगेंस्ट है, मींस कंपनी एक्ट के अंदर ही कंपनी बनती है, ठीक है। कोई ऐसा एक्ट या कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो कंपनी एक्ट की ही स्कोप के बाहर है, तो वो तो वॉइड होगा ही, ठीक है, उसे तो आप कभी भी शेयर होल्डर्स चाह के भी रेटिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि कंपनी कोई ऐसा काम कर ही नहीं सकती जो कंपनी एक्ट के प्रोविजंस के अंदर नहीं आता, ठीक है, तो उसे तो कभी भी रेटिफाई नहीं किया जा सकता। Then next is act which are ultra vires to the memorandum of the company, ठीक है, ये जो पॉइंट है ना, सेकंड पॉइंट, इसी को ही हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। ये तो मैंने आपको बताया है कि कितने तरह के अल्ट्रा वायर्स एक्ट होते हैं, लेकिन ये सेकंड पॉइंट को ही हम पढ़ रहे हैं सारी वीडियो में, ठीक है। वो वाले एक्ट जो मेमोरेंडम के लिए अल्ट्रा वायर्स होते हैं, ठीक है। An act which is called ultra vires the memorandum of the company, it is done beyond the powers, ठीक है, मतलब मेमोरेंडम की पावर के बाहर है। अब देखो, अगर कोई ऐसा एक्ट है जिसमें कुछ हिस्सा तो इंट्रा वायर्स है और कुछ हिस्सा अल्ट्रा वायर्स है, ठीक है, कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें कुछ हिस्सा तो कंपनी की स्कोप के अंदर आता है, मींस उनके मेमोरेंडम की स्कोप के अंदर आता है, और कुछ हिस्सा ऐसे है जो कि मेमोरेंडम के ऑब्जेक्ट के बाहर आता है। तो अगर तो आप उस कॉन्ट्रैक्ट को सेपरेट कर सकते हो, उन दो हिस्सों को सेपरेट कर सकते हो, तो जो हिस्सा इंट्रा वायर्स था, इंट्रा वायर्स मींस पावर के अंदर है, वो तो वैलिड हो जाएगा, और जो अल्ट्रा वायर्स है वो वॉइड हो जाएगा, ओके। लेकिन अगर आप उन उसी कॉन्ट्रैक्ट के दो हिस्सों को सेपरेट नहीं कर सकते तो सारे का सारा कॉन्ट्रैक्ट ही अल्ट्रा वायर्स हो जाएगा और वॉइड हो जाएगा। इस तरह के एक्ट्स को शेयर होल्डर्स भी चाह के भी रेटिफाई नहीं कर सकते, क्योंकि वो वॉइड एब इनिशियो होते हैं। एब इनिशियो का मतलब होता है from the very beginning, void का मतलब कि वो शुरू से ही वॉइड थे, मतलब शुरू से ही, बिगिनिंग से ही वो कॉन्ट्रैक्ट कभी था ही नहीं, okay. Next is act which are ultra vires to the article but intra vires to the memorandum. वो वाले एक्ट जो मेमोरेंडम की स्कोप के तो अंदर है, मींस मेमोरेंडम में तो मेंशन है, लेकिन वो आर्टिकल्स की स्कोप के बाहर है। आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन भी एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है कंपनी का जिसमें कंपनी के रूल्स और रेगुलेशंस लिखे जाते हैं, ठीक है। तो कोई ऐसा एक्ट जो मेमोरेंडम की स्कोप के तो अंदर आता है लेकिन आर्टिकल की स्कोप के बाहर जाता है, तो उस केस में क्या होगा? देखो, आर्टिकल्स को हम इजीली ऑल्टर कर सकते हैं, तो शेयर होल्डर्स रेजोल्यूशन पास करके आर्टिकल्स को ऑल्टर कर सकते हैं और उस एक्ट को आर्टिकल्स में इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। बस बात यह है कि एक्ट जो होता है वो <clears throat> memorandum की स्कोप के बाहर नहीं जाना चाहिए, okay.
Next is acts which are ultra vires to the company but intra vires to the company, ठीक है, sorry, acts which are ultra vires to the directors but intra vires to the company. वो वाले एक्ट जो डायरेक्टर्स के लिए तो अल्ट्रा वायर्स है, मींस डायरेक्टर्स की स्कोप के बाहर है, मींस डायरेक्टर्स को देखो, डायरेक्टर्स कंपनी के एजेंट्स होते हैं, उनकी भी कुछ अथॉरिटी होती है, ठीक है, उनकी पावर के बाहर है लेकिन कंपनी के पावर के अंडर है। तो उस केस में अगर डायरेक्टर्स ने कोई ऐसा काम करा है जो कंपनी के फायदे के लिए ही करा है, तो पर अपनी स्कोप से बाहर जाके करा है, तो कंपनी अगर चाहे तो उसे रेटिफाई कर सकती है। So next is effects and consequences of ultra vires act. देखो, अगर आपको लॉन्ग क्वेश्चन आता है, ठीक है, जैसे 15 मार्क्स का क्वेश्चन आ गया, तो आप ये सारी वीडियो लिख के आओगे। इन केस अगर सपोज आपका क्वेश्चन 7 मार्क्स का है या फिर 8 मार्क्स का है, तो उस केस में आप क्या करोगे, आप पर्पस में एक एक लाइन लिख दोगे बस, ठीक है, और टाइप्स में भी आप एक एक लाइन में एक्सप्लेन कर दोगे। ओके, अगर आप चाहो, अगर आपके पास आपकी स्पीड इतनी नहीं है तो आप पर्पस को या टाइप्स को स्किप भी कर सकते हो, लेकिन ये जो है इफेक्ट्स और कॉन्सिक्वेंसेस, ये तो आपको लिख के ही आने हैं, इसको आपको नहीं छोड़ना है, क्योंकि यही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इस अल्ट्रा वायर्स एक्ट का। ओके, तो क्या असर होता है अल्ट्रा वायर्स एक्ट से, ये हम एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले तो देखो हमारा वॉइड एब इनिशियो, ये मैं अभी तक बोलते हुए आ रही हूँ कि कोई भी ऐसा एक्ट जो मेमोरेंडम के ऑब्जेक्ट्स को, ऑब्जेक्ट की स्कोप के बाहर है, वो शुरू से ही नल एंड वॉइड होता है। एब इनिशियो मीन्स वो शुरू से ही नल और वॉइड होता है, शुरू से ही, बिगिनिंग से ही वॉइड होता है। They are not binding on the company, मतलब कंपनी को आप बाइंड नहीं कर सकते उसमें, ना तो कंपनी उस चीज के लिए जिम्मेदार होती है, मीन्स कंपनी उस पर केस कर भी नहीं सकती और कंपनी पे केस किया भी नहीं जा सकता ऐसे एक्ट के लिए जो कि अल्ट्रा वायर्स होते हैं। Next is injunction. Injunction का मतलब होता है जब आप कोर्ट से कोई ऑर्डर ले आते हो कुछ काम करने के लिए या फिर कुछ काम ना करने के लिए, ठीक है। अगर सपोज कंपनी ने कोई ऐसा एक्शन ले रही है, सपोज कंपनी कुछ ऐसा करने जा रही है जो कि अल्ट्रा वायर्स है, ठीक है, और मेंबर्स को पता चल गया कि कंपनी कुछ ऐसा करने जा रही है, तो मेंबर्स क्या कर सकते हैं कि वो कोर्ट में जा सकते हैं और कोर्ट से इंजंक्शन ऑर्डर लेके आ सकते हैं। इंजंक्शन ऑर्डर का मतलब यह है कि वो कंपनी की कोर्ट की तरफ से एक ऑफिशियल ऑर्डर लेके आ सकते हैं जिससे कंपनी को रोक दिया जाएगा उस काम को करने के लिए जो कि अल्ट्रा वायर्स है, ठीक है। ये इसमें हमारा जो है वो केस है उससे ज्यादा एक्सप्लेन होगा आपको। लंदन कंट्री काउंसिल का एक केस है, इसमें क्या था कि काउंसिल के पास पावर थी, मींस उसके ऑब्जेक्ट क्लॉज में लिखा था कि वो ट्रैमवेज को रन कर सकती है, चला सकती है, लेकिन काउंसिल ने क्या करा, ट्रैमवेज को रन करने के साथ साथ ओमनी बसेस भी चलानी स्टार्ट कर दी। अब जो ओमनी बसेस, अ, अ, चलाना जो था वो उनके मेमोरेंडम में मेंशन नहीं था, वो अल्ट्रा वायर्स एक्ट था। तो मेंबर्स को जैसे ही पता चला वो कोर्ट में चले गए, तो कोर्ट में मेंबर्स इंजंक्शन ऑर्डर ले आए, जिससे काउंसिल को रोक दिया गया कोर्ट की तरफ से कि वो ओमनी बस नहीं चला सकते। Okay, next is breach of warranty of authority. जो डायरेक्टर्स होते हैं वो कंपनी के एजेंट्स होते हैं। अगर इन केस एजेंट अपनी अथॉरिटी को एक्सीड करता है, मतलब अपनी अथॉरिटी के बाहर जाके काम करता है, तो वो पर्सनली लायबल हो जाता है, क्योंकि वो अपनी वारंटी को तोड़ चुका होता है। ब्रीच का मतलब होता है तोड़ चुका होता है, मतलब वो थर्ड पार्टी को पर्सनली लायबल हो जाता है। तो ठीक उसी तरह से डायरेक्टर्स भी कंपनी के एजेंट्स होते हैं, उनको अपनी स्कोप के अंदर ही काम करना पड़ता है। लेकिन अगर वो किसी थर्ड पार्टी को इंड्यूस करते हैं, मतलब इनोसेंटली, ठीक है, थर्ड पार्टी को जबरदस्ती, मतलब उसे बहकावे में बरगला के कॉन्ट्रैक्ट करवा लेते हैं कंपनी के साथ, और डायरेक्टर्स को पता है कि वो कॉन्ट्रैक्ट अल्ट्रा वायर्स है, तो उस केस में डायरेक्टर्स जो है वो पर्सनली लायबल हो जाएंगे। ओके, ये केस से मैं आपको बताती हूँ, ये वीक्स वर्सेस प्रॉपर्ट का केस है। इसमें क्या था कि एक रेलवे कंपनी थी जिन्होंने अपनी बोरोइंग पावर्स खत्म कर दी थी, मतलब एग्जॉस्टेड, मतलब वो उससे ज्यादा बोरो नहीं कर सकते थे, जितना वो बोरो करना चाहते थे या जितना उनके मेमोरेंडम में मेंशन था उतना वो कर चुके थे, मतलब उनकी पावर्स एग्जॉस्ट हो चुकी थी, अब इससे ज्यादा वो बोरो नहीं कर सकते थे। ये बात डायरेक्टर्स को पता थी। अब डायरेक्टर्स ने क्या करा, उन्होंने लोन ऑन डिबेंचर्स इशू कर दिए, ये जानते हुए कि कंपनी के पास तो पावर ही नहीं है, और उन्होंने अपनी एडवर्टीजमेंट में ये भी लिखा कि कंपनी के पास पावर है बोरो करने की। तो यहाँ पे डायरेक्टर्स ने अपनी अथॉरिटी के बाहर जाके काम करा ना, और मिस्टर वीक जिसने वो एडवर्टीजमेंट पढ़ी उसने लोन ऑफर कर दिया कंपनी को 500 पाउंड का, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्टर्स ने इंड्यूस किया है उस इनोसेंट पर्सन मिस्टर वीक को कि आप हमें डिबेंचर्स दो, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्टर्स जो है वो पर्सनली लायबल हो जाएंगे क्योंकि उन्होंने अपनी अथॉरिटी को तोड़ा है। अब यहाँ पे अगर डायरेक्टर्स ने एडवर्टीजमेंट में ये नहीं लिखा होता कि कंपनी को आ, पावर है बोरो करने की, तो उस केस में फिर मिस्टर वीक जिम्मेदार होता, उसको पैसे रिकवर नहीं होते कंपनी की तरफ से। लेकिन यहाँ पे डायरेक्टर्स ने ये लिख के एडवर्टीजमेंट में उन्होंने भोले भाले उस मिस्टर वीक को मतलब लोन देने के लिए मजबूर कर दिया है एक तरह से, तो उस केस में जो डायरेक्टर्स हैं वो पर्सनली लायबल हो जाएंगे। Okay, next is personal liability of directors. Funds of a company can only be used for authorised objective. जिस ऑब्जेक्टिव के लिए पैसे लगाने चाहिए वो उसी के लिए ही लगने चाहिए, लेकिन अगर कोई डायरेक्टर्स अनऑथोराइज्ड पेमेंट करते हैं, मतलब जो चीज जिसके लिए पैसे डायरेक्टर्स यूज नहीं कर सकते लेकिन अगर उन्होंने कर लिए हैं, तो उस केस में डायरेक्टर्स का ये फर्ज बनता है कि वो कंपनी को वो सारे पैसे जो हैं वो वापस करेगी, क्योंकि कंपनी को लॉस हुआ है उस अनऑथोराइज्ड यूज की वजह से। ओके, अब इसमें केस है शार्पे का। इसमें क्या था, डायरेक्टर्स ऑफ ए कंपनी, उन्होंने क्या करा, शेयर्स के ऊपर जो डिविडेंड पे करते हैं वो उन्होंने कैपिटल में से पे कर दिया, जो कि एक अल्ट्रा वायर्स एक्ट था। अब कंपनी कुछ टाइम बाद वाउंड अप हो गई, मतलब डिसॉल्व हो गई, तो डायरेक्टर्स को बोला गया कि जो पैसे आपने आउट ऑफ कैपिटल में से पे करे थे आप कंपनी को लाके वापस दीजिए, क्योंकि आप पर्सनली लायबल हो गए थे, आपने अनऑथोराइज यूज किया है उस पैसे का। Okay, Next is ultra vires contract. जितने भी कॉन्ट्रैक्ट अल्ट्रा वायर्स होते हैं वो कंप्लीटली वॉइड होते हैं और उसका कोई भी लीगल इफेक्ट नहीं होता है। अब इसमें भी केस है report canning and land investment company का। इसमें क्या था, एक कंपनी जो थी वो राइस मिल चला रही थी, चावल की मिल चला रही थी बियॉन्ड इट्स पावर, मतलब उसकी पावर में नहीं था, वो राइस मिल चला ही नहीं सकती थी, मतलब उनके मेमोरेंडम में मेंशन ही नहीं था कि वो राइस मिल चला सकती है। उन्होंने राइस मिल चलाई और कुछ चावल जो है वो, मतलब बहुत सारे चावल उन्होंने लोगों को बेचे, ठीक है, और लोगों ने उसके पैसे भी दे दिए। अब जिन्होंने चावल खरीदे, ठीक है, अब उन्होंने भी तो आगे बेचने थे ना, तो उन्होंने क्या करा, उनको पता था, उनको पता चला कि भाई ये तो चावल बहुत घटिया क्वालिटी के हैं, उन्होंने कंपनी को कहा होगा, ठीक है, तो उनको अब घटिया क्वालिटी के चावल है तो आगे सस्ते ही तो बिकेंगे ना, तो उन्होंने उस चावलों को सस्ता बेचा और कंपनी ने प्रॉमिस करा कि ठीक है अब जो बिक गए बिक गए, अब आप ऐसे करो, हमारे चाहे घटिया क्वालिटी के हैं, जो भी आपको लॉस होगा उसको हम पे कर देंगे। अब कंपनी लिक्विडेशन में चली गई, कुछ टाइम बाद रिजॉल्व हो गई कंपनी, तो परचेजर्स ने स्यू करने की कोशिश करी कंपनी के ऊपर कि भाई हमें तो लॉस हुआ है, तुम्हारे, तुमसे जो चावल खरीदे थे हमें आगे बेचने में बड़ा लॉस हुआ है क्योंकि वो घटिया क्वालिटी के थे, ठीक है, तो हमें डैमेजेस दो। तो यहाँ पे ये डिसाइड हुआ कि परचेजर्स डैमेजेस रिकवर नहीं कर पाए। क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि जो वो राइस मिल ऑपरेट हो रही थी वो बियॉन्ड द पावर्स थी, वो अल्ट्रा वायर्स थी, तो उस केस में आप कंपनी पे केस नहीं कर सकते। ये माना जाता है कि अगर आप कंपनी के पास आके कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो तो ये माना जाता है कि आप मेमोरेंडम पढ़ के ही आए हो के, ठीक है। तो यहाँ पे जो है परचेजर्स जो है वो डैमेजेस रिकवर नहीं कर पाए क्योंकि ट्रांजैक्शन अल्ट्रा वायर्स थी, नल थी, वॉइड थी, तो कंपनी पे कोई केस बनता ही नहीं था। Next is ultra vires acquired property. अब देखो, अगर कंपनी ने कोई पैसा लगाया है किसी ऐसी प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए जो कि अल्ट्रा वायर्स है, मतलब उसकी स्कोप के बाहर है, तो यहां पर एक एक्सेप्शन है, कंपनी के पास हक है कि वो उस प्रॉपर्टी को सिक्योर कर सकती है। ऐसा नहीं है कि अगर वो अल्ट्रा वायर्स है तो प्रॉपर्टी भी उसके हाथ से जाएगी। अब वो प्रॉपर्टी उसका एसेट बन चुकी है तो कंपनी उसे सिक्योर कर सकती है, ठीक है। अब इसमें केस है national telephone company versus Saint Peter Port Constables का। इसमें क्या था कि एक टेलीफोन कंपनी थी, उन्होंने क्या करा, टेलीफोन वायर लगाई एक एरिया में। अब वायर जो थी वो तो टेलीफोन कंपनी का एसेट थी ना, कंपनी के पास पावर नहीं थी कि वो उस एरिया में टेलीफोन वायर लगा सकती है, उनके मेमोरेंडम में ये मेंशन नहीं था। अब जिस एरिया में पावर, अ, वायर्स लगाई उन एरिया के लोगों ने उसे काट दिया, ठीक है। तो यहाँ पर जो अब उस वायर्स को काटने के लिए जो वायर्स को नुकसान हुआ है उसमें कंपनी को लॉस हो गया। तो कंपनी ने क्या करा, केस करा उन पर्सन्स के ऊपर कि आपने हमारी वायर्स काटी, हमारी तो वायर्स खराब हो गई हैं, ठीक है ना, हमें लॉस हुआ है तो हमें लॉस रिकवर करिए। तो यहाँ पर जो है कंपनी अपना डैमेज रिकवर कर सकती है। क्यों? क्योंकि वो जो वायर्स है वो कंपनी का एसेट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो अल्ट्रा वायर्स वैलिड नहीं होगा, कंपनी जो है वो डैमेज रिकवर कर सकती है।
Then next is ultra vires borrowing. अगर कंपनी जो है किसी पर्सन को पैसे देती है जो कि अल्ट्रा वायर्स है, मींस कंपनी को हक नहीं है कहीं से पैसे देती नहीं, सपोज, सॉरी मैंने गलत बोल दिया, अगर कंपनी बोरो करती है, किसी से पैसे लेती है जो कि अल्ट्रा वायर्स है, ठीक है, और कंपनी के पास कोई बोरोइंग पावर नहीं है, उसने अपनी अथॉरिटी के बाहर जाके, मींस अपनी स्कोप जो मेमोरेंडम में मेंशन नहीं है उसके बाहर जाके बोरो करा है, तो उस केस में वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा और जिस पर्सन ने पैसे दिए हैं कंपनी को वो पैसे रिकवर नहीं कर सकता है, ठीक है। लेकिन इसमें एक कुछ एक्सेप्शन है। इसमें क्या है कि अगर कंपनी ने वो लोन जो कि अल्ट्रा वायर्स लोन था किसी से जिससे लिया है, अगर वो लोन किसी ऐसे डेट को पे करने के लिए यूज किया है जो कि इंट्रा वायर्स था, तो उस केस में जिसने पैसे दिए थे वो ओरिजिनल क्रेडिटर की जगह पे आ जाएगा। मैं एग्जांपल से समझाती हूँ। सपोज ए ने दस हजार रुपए बी कंपनी लिमिटेड को दिए थे, ठीक है, अब वो जो दस हजार थे वो अल्ट्रा वायर्स थे, मींस कंपनी के पास हक नहीं था बोरो करने का। अब ए जो है वो अपने पैसे रिकवर नहीं कर सकता, लेकिन अगर ए ये जानने में सफल हो जाता है कि कंपनी ने वो पैसा कहाँ लगाया, मींस अगर वो अपने दस हजार को ट्रेस कर पाता है कि कंपनी ने वो पैसा कहाँ यूज किया है, ठीक है, तो उस केस में वो पैसे रिकवर कर लेगा। सपोज अगर कंपनी ने दस हजार में से पांच हजार रुपए किसी क्रेडिटर को पे करे हैं जो कि इंट्रा वायर्स क्रेडिटर था, ठीक है, तो जैसे ही वो क्रेडिटर को पांच हजार पे करेगी कंपनी, उसी क्रेडिटर की जगह पे वो पर्सन आ जाएगा, मतलब ए उसकी जगह पे आके अपने पांच हजार जो है वो कंपनी से रिकवर कर सकेगा, लेकिन वो सिर्फ पांच हजार ही रिकवर कर पाएगा, दस हजार नहीं कर पाएगा। हाँ, अगर कंपनी ने पूरे दस हजार रुपए पे करे हैं किसी क्रेडिटर को तो वो पूरे पूरे रिकवर कर सकेगा। लेकिन यहाँ पे पॉइंट ये है कि क्रेडिटर को जो जिस पर्सन ने पैसे दिए हैं अल्ट्रा वायर्स, उसको ट्रेस करना पड़ेगा कि कंपनी का पैसा वो यूज कहाँ हुआ है जो उसने उसे कंपनी को दिया था। Okay, then next is ultra vires tort. Tort का मतलब होता है कुछ गलत करना जिससे किसी को नुकसान हो, किसी को कोई इंजरी हो। ओके, तो कंपनी कोई भी टॉट के लिए जिम्मेदार नहीं होती, इसे सिविल रॉन्ग भी कहते हैं। मतलब अगर कंपनी का कोई ऑफिसर कुछ ऐसा गलत काम करता है, कोई फ्रॉड करता है अपनी स्कोप के बाहर जाके और कंपनी के ऑब्जेक्टिव्स के बाहर जाके, मतलब उसकी मेमोरेंडम के बाहर जाके, तो उस केस में कंपनी उसके लिए जिम्मेदार नहीं होती है, वो पर्सन खुद जिम्मेदार हो जाता है। हाँ, अगर ऑफिसर्स ने कुछ ऐसा काम किया है जो कंपनी के मेमोरेंडम के अंदर आता है, मीन्स उसके स्कोप के अंदर आता है, लेकिन वो है टॉट है, ठीक है, तो उस केस में कंपनी लायबल होगी क्योंकि वो उसके मेमोरेंडम की स्कोप के अंदर आता है, अदरवाइज कंपनी लायबल नहीं होगी। Okay, so next is exceptions to the doctrine of ultra vires. अब कुछ एक्सेप्शंस हैं doctrine of ultra vires के कि जहां पे अल्ट्रा वायर्स वैलिड नहीं होता है, ठीक है, ये पॉइंट मैं कुछ तो बता भी चुकी हूं पहले। अगर कंपनी ने अल्ट्रा वायर्स लेंडिंग करी है, मतलब किसी को पैसे दिए हैं जो कि अल्ट्रा वायर्स है, तो कंपनी अपने पैसे रिकवर कर सकती है चाहे वो अल्ट्रा वायर्स है। सेकंड, अगर कंपनी ने कोई प्रॉपर्टी एक्वायर करी है जो कि अल्ट्रा वायर्स है, तो उस केस में कंपनी का पूरा पूरा हक है अपनी प्रॉपर्टी पे, ऐसा नहीं है कि वो प्रॉपर्टी को सिक्योर नहीं कर सकती क्योंकि वो कंपनी का एसेट बन जाता है।
थर्ड, अगर कंपनी ने कुछ ऐसा एक्ट करा है जो कि आर्टिकल्स के लिए अल्ट्रा वायर्स है लेकिन मेमोरेंडम के लिए इंट्रा वायर्स है, तो उस केस में कंपनी जो है अपने आर्टिकल्स को अल्टर करके उसे इंक्लूड कर सकती है, लेकिन वो मेमोरेंडम के अंदर होना चाहिए। ओके, नेक्स्ट इज अगर कोई ऐसा एक्ट है जो कि कंपनी के तो इंट्रा वायर्स है लेकिन डायरेक्टर्स की अथॉरिटी के बाहर है, मींस डायरेक्टर्स को अथॉरिटी नहीं थी वो काम करने की, लेकिन कंपनी के स्कोप के अंदर आता है, ठीक है, तो उस केस में शेयर होल्डर्स चाहे तो उस एक्ट को रेटिफाई कर सकते हैं। Okay, if the act is intra vires the company, अगर कोई ऐसा एक्ट है जो कंपनी के लिए भी इंट्रा वायर्स है, ठीक है, लेकिन उसे किया इरेगुलर मैनर से किया गया है, इरेगुलर मैनर मतलब ठीक ढंग से नहीं करा गया, जो उसका फॉर्मेट था उस तरीके से नहीं करा गया, तो उस केस में भी उसे फॉर्मेट से दोबारा से किया जा सकता है, उसे शेयर होल्डर्स का मंजूरी लेके उसे दोबारा से वैलिडेट किया जा सकता है। ओके, तो ये कुछ एक्सेप्शंस थी doctrine of ultra vires की। I hope आपको आज का टॉपिक बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। इन केस फिर भी अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और हाँ, अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ आता है और आप आगे फर्दर भी मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और हाँ, एक चीज़ और, मेरी वीडियोस रेगुलर नहीं आ पाती हैं because I am not well, मेरी तबीयत ठीक नहीं रहती है, बट मैं ट्राई करूँगी कि मैं रेगुलरली पोस्ट करूँ।